अंबाला में कॉंग्रेस प्रतियाशी विणू अगरवाल से हमारी संबादाता सलोनी मनिक ने खास बातशीत की इस दोरान उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि कॉंग्रेस के हाथ को मजबूत करने के लिए मैदान में उतरे हूँ और अंबाला का विकास अबाना प्रात्मिक्ता रहेगी को दूर करने का प्रियास आज वेनू अगरवाल आपके बीच में है आज कॉंग्रेस पार्टी के हाथ को मजबूत बनाने के लिए मैं कहना चाहूंगी सबसे अपील भी करना चाहूंगी आपके चैनल के माधियम से कि कृप्या मुझे मुझे मौका दें और जो वो लावार इस पशू है चाहे आप नशे का देखे सबसे बड़ा मुद्द है कि आज का हमारा युवा नशे की गिरफ्त में है और उसका कारण है बेरोजगारी वे बहुत बड़ा जूठा वाइदा था लेकिन हमारे पढ़े लिखे युवा बेरोजगार है और इसलिए नश 75 पार सब कुछ 75 पार कर दिया तो उनको आदब पढ़ गी है 75 पार कहने की आम एक चीस बताइए कॉंग्रेस में देखा जा रहा है कि गुटबाजी के बारे में आप क्या गएंगी कितना गुटबाजी नहीं होती ठीक है सबके विचार अलग-अलग होते हैं मतबेद तो हर परिवार में होता है वो हो रहे है लेकिन बाद में सब लोग इकठे हो जाता है सबका एकमत होता है जो हमारे नेता हमें आदैश देंगे हम उसी पर काम करेंगे जो जनता से जुड़े हुए हैं सायोगी नरेश स्तैनी के साथ सलोनी मलिक आर्णाइन टेवी अंबाला